हेलो फ्रेंड्स, अगर आप eleven twelfth N C E R T physics subject पढ़ना चाहते हो तो यहाँ पर मैंने चैप्टर वाइज playlist बना कर रखी है। उस playlist में अगर आप जाके देखोगे तो आपको वहाँ पर टॉपिक वाइज videos मिल जाएंगे। साथ ही में इस फॉर एग्जांपल आपको जो एक्सरसाइज है, एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन है तो उसका भी अलग से आपको वीडियो मिल जाएगा। साथ ही में मैंने यहाँ पर जो एट टू टेन NCERT में जो science सब्जेक्ट है उसका जो फिजिक्स पोर्शन है वो भी आपको यहाँ पर playlist में मिल जाएगा। चैप्टर वाइज यहाँ पर बना कर रखे हैं, राइट। चैप्टर वाइज में भी यहाँ पर टॉपिक वाइज आपको मिल जाएगा। साथ ही में नाइन टेन जो ICSE है उसमें जो फिजिक्स सब्जेक्ट है उसके भी आपको चैप्टर वाइज playlist, playlist के अंदर टॉपिक वाइज videos आपको मिल जाएंगे। Thank you.
Hello friends, thank you for being with us. तो यहाँ पर आज का पहला क्वेश्चन है, the driver of a bus approaching a big wall notices that the frequency of his bus horn changes from 420 hertz to, to 490 hertz when he hears it after it gets reflected from the wall. Find the speed of the bus if speed of the sound is 330 meter per second inverse. तो यहाँ पर एक ड्राइवर है, राइट, जो कि, अ, बस से अप्रोच कर रहा है, राइट। अब यहाँ पर उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो चेंज हो रही है, कहाँ से 420 हर्ट्ज से 490 हर्ट्ज तक, राइट। अब ये जो फ्रीक्वेंसी है वो कैसे चेंज होती है, क्योंकि वो जो SOUND है वो आगे एक वॉल से टकरा कर वापस आता है, तो इसीलिए वहाँ पर उसकी फ्रीक्वेंसी चेंज हो रही है। तो यहाँ पर हमें जो बस की स्पीड है वो यहाँ पर फाइंड करना है, राइट। तो पहले अगर इसका डायग्राम ड्रॉ करें तो डायग्राम के हिसाब से यहाँ पर एक वॉल होगी, राइट, और यहाँ से वो बस राइट हैंड साइड डायरेक्शन में जा रही है वीबी जितनी वेलोसिटी से, राइट। अब यहाँ पर फ्रीक्वेंसी की फॉर्मूला लिखे हैं क्योंकि यहाँ पर डॉपलर्स हम लोग जो रूल है वो अप्लाई करेंगे, राइट। तो उसके हिसाब से फ्रीक्वेंसी की formula F one is equal to speed of sound upon speed of sound minus speed of that bus into 420। 420 क्योंकि यहाँ पर फ्रीक्वेंसी है, राइट, जो मेन फ्रीक्वेंसी है वो इट इज़ गिवन 420। अब सेकेंड फ्रीक्वेंसी F2, तो F2, अब यहाँ पर F2 की फॉर्मूला होगी 330 प्लस VO, right, observer मतलब कि वॉल के अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पर फ्रीक्वेंसी की फॉर्मूला ये लिख रहे हैं, upon 330, right, into 330 upon 330 minus V B into four twenty. So this is our F two, right. अब यहाँ पर जो फाइनल फ्रीक्वेंसी है वो तो 490 होने वाली है, राइट। तो लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर फॉर्मूला बनेगी, राइट। तो 490 is equal to 330 plus V B upon 330 minus V B into 420, right. अब यहाँ पर 420 को हम लोग लेफ्ट हैंड साइड ले जाएंगे तो 490 के नीचे आ जाएगा, तो उसको रीराइट करें तो यहाँ पर फॉर्मूला होगी 490 upon 420 is equal to right hand side होगा 330 plus V B upon 330 minus V B, right. Zero zero cancelled out, right. और यहाँ पर कैंसिल होके seven by six is equal to three thirty plus V B upon three thirty minus V B, right. ये टर्म बचेगी। अब वी बी को सब्जेक्ट बनाएंगे तो वी बी सब्जेक्ट बनकर यहाँ पर मिलेगा three thirty upon thirteen metre per second, right. उसको अगर किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करेंगे तो किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करने के लिए thirteen into eighteen by five से मल्टीप्लाई करवाना है, राइट। तो इसका जो आंसर होगा that is 91 kilometre per hour answer आएगा। तो यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन मैच हो रहा है, so that is our final answer. Next question में a capacitor C is fully charged with voltage VO. After disconnecting the voltage source, it is connected in parallel with another uncharged capacitor of capacitance C by 2. The energy loss in the process after the charge is distributed between the two capacitors is. Okay, तो यहाँ पर पहले तो C वाला जो कैपेसिटर है वो फुल्ली चार्ज है, उसको चार्ज कहाँ से किया है तो V0 जितने वोल्टेज से। अब उसको डिसकनेक्ट करेंगे, जो भी हमने सोर्स अप्लाई किया था उससे डिसकनेक्ट करेंगे और उसको कनेक्ट करेंगे C by two वाले कैपेसिटेंस वाले कैपेसिटर के साथ, राइट, जो कि अनचार्ज है, उसके साथ हम लोग उसको पैरेलली कनेक्ट करेंगे। तो यहाँ पर एनर्जी लॉस हमें फाइंड करना है कि एनर्जी लॉस कितना हुआ। तो पहले तो हम लोग इसकी सर्किट डायग्राम ड्रॉ करेंगे। तो सर्किट डायग्राम के हिसाब से ये हमारा कैपेसिटर है, राइट, यहाँ पर स्विच है और आगे उसको हम लोग पैरेलली कनेक्ट करेंगे सी बाई टू वाले कैपेसिटेंस के साथ। तो ये सी है और ये सी बाई टू, राइट। अब पूरे टर्म को हम लोग अगर कनेक्ट करें तो मान लीजिए कि अगर लेफ्ट हैंड साइड ये वाला जो प्लेट है अगर वो पॉजिटिव है तो वो प्लस सी वी ज़ीरो होगा, राइट, उसके पास चार्ज होगा प्लस सी वी ज़ीरो, और राइट हैंड साइड वाले प्लेट के पास जो चार्ज होगा वो होगा minus C we zero, right. अब यहाँ पर हम लोग स्विच को ऑफ, मतलब स्विच को कनेक्ट कर देंगे तो सर्किट में ऐसे करंट फ्लो होगा, चार्जेस फ्लो होंगे एक जगह से दूसरी जगह पर। उसको अगर मैं फिर से ड्रॉ करूँ तो यहाँ पर अगेन सी कैपेसिटेंस, राइट, और फिर आगे again C by two capacitance, okay. तो चार्जेस में क्या चेंजेस आएगा, तो चार्जेस में यहाँ पर plus C V O, right, यहाँ पर चार्ज होगा माइनस क्यू एंड यहाँ पर minus C V O plus Q charge आ जाएगा क्योंकि हमने कनेक्ट किया है, तो यहाँ पर प्लस क्यू और यहाँ पर माइनस क्यू। तो ये चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन किस वजह से आया, क्योंकि हमने यहाँ पर सी बाई टू वाला कैपेसिटेंस पैरेलली कनेक्ट किया है, राइट। अब इक्वेशन यहाँ पर अप्लाई करें तो इक्वेशन होगी C V O minus Q upon C is equal to Q upon C by two, right. तो यहाँ पर इक्वेशन बनेगी two Q upon C, right. तो ये फॉर्मूला होगी। अब यहाँ पर वी ओ को अगर सब्जेक्ट बनाए हम लोग तो V O is equal to three Q upon C, right. और क्यू को सब्जेक्ट बनाएंगे तो Q is equal to formula मिलेगी सी वी ओ अपॉन थ्री। तो ये फॉर्मूलाज हमें मिलने वाली है वी ओ की, फिर क्यू चार्ज की। अब मैं यहाँ पर जो इनिशियल चार्ज है उसकी फॉर्मूला लिखूंगा। तो इनिशियली सिर्फ सी कनेक्टेड था तो यहाँ पर उसकी फॉर्मूला होगी half C V O square, right. उसके बाद फाइनल एनर्जी, तो final energy is equal to two C V O upon three whole square upon two C plus C V O upon three whole square upon two into C by two, right. तो ये पूरी इक्वेशन बन जाएगी यहाँ पर। अब इसको हम लोग और सिंप्लीफाई करें तो is equal to one by two C V O square into the bracket four by nine plus two by nine, right. More simplification दे तो यहाँ पर एल सी सेम है तो यहाँ पर ऊपर डायरेक्टली हम लोग फोर प्लस टू लिख सकते हैं, राइट। तो यहाँ पर फोर प्लस टू तो is equal to half C V square, C V O square, right.
into two by three बचेगा, राइट। तो हीट लॉस अगर फाइंड करें तो heat loss is equal to half C V O square minus two by three into the bracket half C V O square, right. तो is equal to, अब यहाँ पर कैलकुलेशन में two by three, one minus two by three common, तो one minus two by three into half C V O square as it is, right. तो is equal to three minus two is one, one by three into one by two C V O square, मतलब कि फुल फाइनल आंसर यहाँ पर मैं बॉक्स में लिखूँगा तो वो आंसर होगा one by six C V O square. One by six C V O square यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन है, so that is our final answer. Next question में the electric field of a plane electromagnetic wave is given by vector E is equal to E O x hat plus y hat sine k z minus omega t, its magnetic field will be, right. तो मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पर फाइंड करनी है। पहले तो इक्वेशन में से हम लोग ये पता कर सकते हैं कि उसकी जो वेव है उसकी डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन क्या होगी। तो यहाँ पर के जेड है, मतलब कि जेड डायरेक्शन में, तो डायरेक्शन ऑफ प्रोपेगेशन वो होगी के हैट, राइट। अब यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका जो यूनिट वेक्टर है वो होगा I hat plus J hat upon root two, right. तो के हैट मतलब कि direction of propagation is equal to E hat cross B hat, right. यही फॉर्मूला होगी उसकी। अब के हैट इस फॉर्मूला में मैं ई को यहाँ पर उस फॉर्मूला को यहाँ पर ई में रखूँ तो I hat plus J hat, right, I hat plus J hat by two, root two sorry, cross B hat, right. तो यहाँ पर बी हैट को अगर सब्जेक्ट बनाए तो B hat is equal to formula बचेगी minus I hat plus J hat upon root two, right. तो final formula vector B is equal to E O upon C minus x hat plus y hat, right, sine bracket k z minus omega t. तो ये फॉर्मूला होगी मैग्नेटिक फील्ड की। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है, फर्स्ट ऑप्शन मैच हो रहा है, so that is our final answer. Next question में a cube of metal is subjected to a hydrostatic pressure of 4 gigapascal, the percentage change in the length of the side of the cube is close to. तो यहाँ पर एक तो, अ, एक मेट-, मेटल क्यूब है हमारे पास, राइट, उस पे हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर लग रहा है। तो यहाँ पर फाइंड करना है कि जो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर की वजह से उसकी लेंथ में परसेंट परसेंटेज चेंज क्या होगा। तो बेसिकली यहाँ पर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर है, इसीलिए बल्क मॉड्यूलस यहाँ पर होगा। तो बल्क मॉड्यूलस की फॉर्मूला है minus delta P upon delta V upon V, right. अब डेल्टा वी अपॉन वी को सब्जेक्ट बनाए तो डेल्टा वी अपॉन वी, और हमें सिर्फ वैल्यू चाहिए इसीलिए मैग्नीट्यूड, तो यहाँ पर is equal to delta P upon B रहेगा, राइट। अब वैल्यूज अगर रखें तो is equal to four into ten raise to nine upon eight into ten raise to ten. तो यहाँ पर आंसर होगा, ये सारी हमने वैल्यूज रखी है यहाँ पर, राइट। तो यहाँ पर आंसर होगा वन अपॉन ट्वेंटी। अब लेंथ की अगर बात करें, लेंथ की चेंज की बात करें तो delta L upon L is equal to one by three delta V upon V. अब यहाँ पर क्वेश्चन है कि one by three delta V upon V कैसे, तो जो लेंथ है वो सिर्फ एक डायमेंशन में होगा बट वॉल्यूम थ्री डायमेंशन में होगा। तो ये जो रिलेशन है वो लेंथ का चेंज विथ वॉल्यूम का चेंज रिलेशन है, राइट। तो इज इक्वल टू यहाँ पर one by three into volume change हमने फाइंड किया था वन अपॉन ट्वेंटी, तो सिंपली आंसर होगा यहाँ पर वन अपॉन सिक्सटी। अब हमें यहाँ पर परसेंटेज फाइंड करना है, तो जो भी डेल्टा एल अपॉन एल हमने फाइंड किया है उसके इंटू हंड्रेड करना है, राइट। तो is equal to hundred into one upon sixty मतलब के बाई सिक्सटी, तो ten by six, ten by six मतलब के वन पॉइंट सिक्सटी सेवन, और ये जो हमारा आंसर आया वो परसेंटेज में आंसर आया। So one point sixty seven, fourth option is our final answer. Next question में identify the operation perform by the circuit given below. Okay, तो यहाँ पर एक सर्किट दिया है, तो यहाँ पर कौन सा ऑपरेशन फॉलो हो रहा है, राइट। तो बेसिकली ए बी सी तीनों के जो यहाँ पर, अ, इनपुट्स होंगे वो डिफरेंट होंगे। मतलब कि स्टार्टिंग में मैं ज़ीरो से स्टार्ट करूँ, राइट, तो ज़ीरो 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 ये सारे यहाँ पर, न, अ, एक तरीके से ये तीनों नॉट गेट है, राइट। और यहाँ पर भी वो वापस नॉट गेट ही है, क्योंकि ये एक एज अ सबको कनेक्ट कलेक्ट करता है, राइट। तो ये हमारा नॉर गेट है, राइट। तो ज़ीरो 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 और फिर आंसर ज़ीरो आएगा क्योंकि नॉर गेट है, राइट। फिर यहाँ पर वन ज़ीरो ज़ीरो, फिर से आंसर यहाँ पर zero zero one zero, answer zero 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 one, answer zero, right. और फिर लास्ट में अगर मैं तीनों को वन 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 लूँ तो यहाँ पर आंसर वन आएगा, राइट। तो यहाँ पर ये जो ट्रूथ टेबल मैंने यहाँ पर लिखा है ये एंड गेट को रिलेट करता है। एंड गेट का ट्रूथ टेबल भी सेम एज इट इज़ आएगा। तो ये हमारा जो आंसर होगा वो होगा एंड। नेक्स्ट क्वेश्चन में a circular coil has moment of inertia 8, it is given around any diameter and is carrying current to produce a magnetic moment, right? The coil is kept initially in a vertical position and it can rotate freely around horizontal diameter. When a uniform magnetic field of 4 Tesla is applied along the vertical, it starts rotating around its horizontal diameter. The angular speed of the coil acquires after rotating by 60 degree will be. तो एक सर्कुलर कॉइल है, उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया दिया है, राइट। अब उसको हम लोग यहाँ पर, अ, उस पर एक मैग्नेटिक मोमेंट प्रोड्यूस करवा रहे हैं, राइट, उसके कोई भी डायमीटर के अराउंड। अब यहाँ पर उसको हमने पहले वर्टिकल पोजीशन पे रखा जिस पे वो फ्रीली घूम सके। फिर जब हम उस पे यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करते हैं, राइट, अलोंग वर्टिकल डायरेक्शन में, तो वो रोटेट होना स्टार्ट कर देता है हॉरिजॉन्टल, अ, मतलब कि जो उसका एक्सिस जो होता है हॉरिजॉन्टली उसके अकॉर्डिंग वो मूव करता है। अब angular speed the coil acquires after rotating 60 will be, तो यहाँ पर हमें एंगुलर स्पीड फाइंड करनी है कि जब वो 60 डिग्री रोटेट होता है तब, राइट। तो as a law of conservation of energy, U I potential energy plus kinetic energy is equal to final potential energy plus final kinetic energy. तो इनिशियली तो रेस्ट पे था तो दोनों ही ज़ीरो होंगे, और फाइनल यहाँ पर होगा minus M B cos thirty degree, क्योंकि यहाँ पर 60 डिग्री के अराउंड वो रोटेट हो रहा है, राइट। तो 60 डिग्री अगर वो उसके अराउंड रोटेट होगा तो 90 माइनस 60 यहाँ पर करना पड़ेगा, इसीलिए यहाँ पर 30 होगा। प्लस काइनेटिक एनर्जी, तो rotational kinetic energy is half I omega square. अब यहाँ पर वैल्यूज़ रखें तो एम बी कॉस 30 को लेफ्ट हैंड साइड ले जाएंगे तो वो प्लस हो जाएगा। एम की value it is given 20 into B मतलब के मैग्नेटिक फील्ड वो है 4, कॉस 30 मतलब के root three by two is equal to half into I, I is 8, right, and omega, तो ओमेगा यहाँ पर है वो हमें फाइंड करना है, राइट। तो ओमेगा स्क्वायर, अब यहाँ पर ओमेगा स्क्वायर को सब्जेक्ट बनाने से पहले टू टू कैंसिल हो जाएगा, फिर यहाँ पर फोर टू ज़ा, राइट, और यहाँ पर टू टेन ज़ा, तो ten into root three answer आया। Ten into root three is equal to omega square, right. तो ओमेगा को सब्जेक्ट बनाना है तो omega is equal to under root of hundred under root three, right. तो यहाँ पर omega is equal to hundred का अंडर रूट टेन, टेन और three raise to one by four, so ten into three raise to one by four, ये जो आंसर है वो लगभग omega is equal to ten into three raise to one by four, मतलब कि वो पाई जितना होगा, तो पाई रेडियन सेकेंड इनवर्स आएगा। तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन के साथ मैच हो रहा है, that is our final answer. Next question में for a uniform rectangular sheet shown in the figure the ratio of moment of inertia about the axis perpendicular to the sheet and passing through O and O dash is, तो यहाँ पर एक रेक्टेंगुलर शीट है हमें बेसिकली, हमें यहाँ पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया के रेशियो फाइंड करने हैं। कैसे? तो about axis perpendicular to the sheet and passing through O and O dash simply, right. तो यहाँ पर उसकी पूरी फॉर्मूला की बात करें उससे पहले जो डायग्राम है उसको अगर रीड्रॉ करें तो यहाँ पर पहले तो ये जो लाइन है, राइट, स्ट्रेट लाइन, तो यहाँ पर ये जो स्ट्रेट लाइन होगी वो, वो होगी 50 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर वो होगा 50। और दूसरी जो स्ट्रेट लाइन है यहाँ से इस डायरेक्शन में उसकी वैल्यू होगी 30, राइट। तो टोटल यहाँ पर 80 गिवन है, राइट, तो वो होगा 80। अब यहाँ पर रेक्टेंगुलर शीट के हिसाब से मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो उसकी formula I O is equal to M upon twelve into the bracket L square plus B square, right. तो L square plus B square, L square मतलब कि लेंथ, लेंथ यहाँ पर 80 है, राइट, तो is equal to M by twelve bracket, now L मतलब लेंथ इंटू ब्रेथ। अब यहाँ पर क्वेश्चन में थोड़ी सी मिस्टेक है, यहाँ पर जो ये चीज़ 80 है वो बेसिकली 60 सेंटीमीटर है, तो ये यहाँ पर करेक्ट करना है हमें, राइट। तो एम बाई ट्वेल्व लेंथ होगी 80 एंड ब्रेथ होगी 60, दोनों का यहाँ पर स्क्वायर, राइट। अब जो पैरेलल एक्सिस थियरम है उसके हिसाब से फॉर्मूला होगी I O dash, I O dash हमें पता है कहाँ पर है, यहाँ पर, तो उसके हिसाब से मोमेंट ऑफ इनर्शिया की फॉर्मूला होगी I O plus M into D square. इसको बोलेंगे पैरेलल एक्सिस थियरम। अब उसकी फॉर्मूला में लिखूंगा तो आई ओ हमने फाइंड कर लिया है, वो है M upon twelve bracket eighty square plus sixty square, right.
plus M into D square. तो एम इंटू अब डी स्क्वायर मतलब कि ओरिजिन से, मतलब कि ओ से ओ डैश तक का डिस्टेंस वो है 50 स्क्वायर, राइट। तो वो होगा 50 स्क्वायर। अब हमें क्या फाइंड करना है, I O upon I O dash. तो I O upon I O dash, right, वो हमें यहाँ पर फाइंड करना है। तो दोनों को अगर हम लोग डिवाइड करेंगे तो लास्ट में मतलब कि आई ओ ये रहा अपॉन आई ओ डैश मतलब कि ये रहा, दोनों को अगर हम लोग डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर लास्ट में आंसर होगा one by four. One by four मतलब कि सेकेंड ऑप्शन मैच हो रहा है यहाँ पर। So that is our final answer. Next question में the change in the magnitude of the volume of an ideal gas when a small additional pressure delta P is applied at a constant temperature is the same as the change when the temperature is reduced by a small quantity delta T at constant pressure. The initial temperature and pressure of the gas were 300 Kelvin and 2 atmospheric respectively. If delta T, if mod of delta T is equal to C mod of delta P, then value of C in Kelvin upon atmospheric is dash. तो बेसिकली यहाँ पर change in magnitude of volume of an ideal gas, जब मतलब ये चेंज कब हो रहा है वॉल्यूम का, जब उसको हम लोग डेल्टा पी जितना एडिशनल प्रेशर दे रहे हैं तब, राइट। अब सेम चेंज हो रहा है कब, जब उसका जो टेम्परेचर है वो हम लोग थोड़ा सा रिड्यूस करते हैं, डेल्टा टी जितना रिड्यूस करते हैं कांस्टेंट प्रेशर पे। अब इनिशियल टेम्परेचर और प्रेशर दिया गया है, राइट, और यहाँ पर एक फॉर्मूला भी दी है delta T is equal to C delta P. तो यहाँ पर सी की वैल्यू फाइंड करनी है। सो स्टार्ट करेंगे आइडियल गैस इक्वेशन से, P V is equal to N R T. अब फॉर्मूला एक कांस्टेंट टेम्परेचर की फॉर्मूला है P delta V plus V delta P is equal to zero, constant temperature. तो P delta V, P delta V मतलब हमें पता है R N R delta T. अब डेल्टा टी को अगर सब्जेक्ट बनाएंगे तो delta T is equal to क्या मिलेगा, P delta V upon N R, right. अब डेल्टा पी अगर उसकी बात करें, इस फॉर्मूला में से मैं डेल्टा पी को अगर सब्जेक्ट बनाऊं तो मुझे मिलेगा delta P is equal to minus P delta V upon V, right. अब यहाँ पर जो डेल्टा पी की फॉर्मूला मिली तो डेल्टा टी और डेल्टा पी दोनों का ही मैं रेशियो लूँगा, delta T upon delta P, दोनों का रेशियो लेंगे तो पी डेल्टा वी अपॉन यहाँ पर मिलेगा एन कैपिटल आर, राइट।
इनटू, क्योंकि ये डेल्टा टी ही है और इनटू में लिख रहा हूँ डेल्टा पी, मतलब वो अपॉन में है तो वी ऊपर चला जाएगा upon negative P delta V, right. ये टर्म बचेगा तो P delta V gets cancelled out, तो बाकी बचा minus V upon N R, right. अब minus V upon N R उसकी भी एक दूसरी फॉर्मूला है और वो है माइनस टी अपॉन पी, मतलब कि टेम्परेचर अपॉन प्रेशर, क्योंकि ये आइडियल गैस इक्वेशन पर से ही आई है। Minus V upon N R को इस फॉर्मूला में अगर आप सब्जेक्ट बनाओगे तो आपको माइनस टी अपॉन पी ही मिलेगा, राइट। तो यहाँ पर दोनों ही सेम है, V upon N R is equal to T upon P, right. तो V upon N R is equal to T upon P अगर है तो delta T upon delta P is equal to minus three hundred जो कि टेम्परेचर है अपॉन पी जो कि प्रेशर है, तो थ्री हंड्रेड बाई टू उसका हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है क्योंकि हम लोग यहाँ पर वैल्यू फाइंड कर रहे हैं। तो लास्ट में यहाँ पर आंसर मिलेगा वन फिफ्टी। तो यहाँ पर जो सी की वैल्यू है that is one fifty, right. Next question में orange light of wavelength six thousand into ten raise to minus ten metre illuminates a single slit of width zero point six into ten raise to minus four metre. The maximum possible number of diffraction minima produce on both sides of the central maximum is. तो पहले तो एक ऑरेंज लाइट का वेवलेंथ दिया है, राइट। अब वो कहाँ से आ रहा है, तो एक सिंगल स्लिट विड्थ है वहाँ से आ रहा है, वो विड्थ दी है। The maximum possible number of diffraction minima, right, produce on both sides of the central maxima is. तो पॉसिबल नंबर यहाँ पर फाइंड करना है। तो पहले तो कंडीशन फॉर मिनिमम क्या है, कंडीशन क्या है, D sine theta is equal to N lambda, right. तो साइन थीटा को सब्जेक्ट बनाए तो sine theta is equal to मिलेगा N lambda upon D which is less than one for minimum. अब यहाँ पर अगर एन को सब्जेक्ट बनाए तो N less than D upon lambda होगा, राइट। डी कितना है six into ten raise to minus five और लैम्बडा वो है six into ten raise to minus seven. इस फॉर्मूला को हमने ध्यान में लिया है, राइट। तो ये आंसर होगा इज इक्वल टू हंड्रेड, मतलब कि एन लेस देन हंड्रेड, मतलब कि पॉसिबिलिटी कितनी है तो नाइन्टी नाइन की है क्योंकि एन हंड्रेड से तो कम ही है। तो total number of minima on one side is ninety nine क्योंकि एन लेस देन हंड्रेड मिला हमें, राइट। तो total number of minima that is one ninety eight, क्योंकि यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर 99 मिला तो 99 ऊपर की तरफ और दूसरे 99 नीचे की तरफ, तो 99 इंटू टू, तो आंसर मिलेगा 198। तो ये हमारा टोटल नंबर ऑफ मिनिमा है। फिर से मैं बोल रहा हूँ 99 यहाँ पर आंसर मिला, मतलब कि जो मैक्सिमा है, जो सेंट्रल मैक्सिमा है उसके ऊपर 99 और उसके नीचे 99, तो दो बार 99 मतलब कि 99 into two, 198 total number of minima मिलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में the distance between an object and a screen is 100 centimetre. A lens can produce real image of the object on the screen for two different positions between the screen and the object. The distance between these two positions is 40 centimeter. If the power of the lens is close to n upon 100 into capital D, where n is an integer, the value of n is. तो पहले तो क्वेश्चन समझ लेते हैं कि यहाँ पर डिस्टेंस ऑब्जेक्ट और स्क्रीन के बीच का डिस्टेंस है 100 सेंटीमीटर, राइट। अब यहाँ पर जो लेंस है वो एक रियल इमेज दे रहा है ऑब्जेक्ट की। अब यहाँ पर जो लेंस है वो रियल इमेज तो दे रहा है, बट दो अलग पोजीशन के, राइट, स्क्रीन और ऑब्जेक्ट के दो अलग पोजीशन के यहाँ पर रियल इमेज मिल रहे हैं। तो the distance between this two position is 40 centimetre, मतलब कि जो दो अलग पोजीशंस हैं उन दोनों पोजीशन के बीच का डिस्टेंस यहाँ पर दिया है, right. If the power of the lens is close to n upon hundred into D, हमें एन फाइंड करना है। तो स्टार्ट करेंगे डिस्प्लेसमेंट मेथड वाली फॉर्मूला से, and that formula is F is equal to D square minus D square upon four D. तो कैपिटल डी क्या है? Capital D is given 100 centimetre, screen और ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस। स्मॉल डी यहाँ पर दिया गया है distance between this two position that is 40 centimetre, तो वो होगा 40 सेंटीमीटर। अब दोनों ही वैल्यू को अगर मेन फॉर्मूला में रखने के बाद जो आंसर मिलेगा that will be 21 centimetre, right. अब हमें यहाँ पर पावर फाइंड करना है, तो पावर की सिंपल फॉर्मूला है 1 अपॉन फोकल लेंथ। तो यहाँ पर अगर हम लोग फोकल लेंथ की बात करें तो पहले उस सेंटीमीटर को मुझे मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए 21 अपॉन हंड्रेड, तो वो मीटर में होगा। तो यहाँ पर 1 अपॉन एफ है, तो यहाँ पर आ जाएगा 100 अपॉन 21 और वो हो जाएगा डायोप्टर, क्योंकि पावर का जो यूनिट है वो है डायोप्टर, राइट। अब ये जो आंसर हमें पावर का मिला इसको कंपेयर करेंगे इस इक्वेशन के साथ, तो N upon hundred is equal to hundred upon twenty one, right. अब यहाँ पर एन फाइंड करना है तो एन को सब्जेक्ट बनाएंगे, तो hundred into hundred upon twenty one, so N का लास्ट आंसर होगा 476। सो ये हमारा फाइनल आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में four resistances 40, 60, 90, 110 make the arms of a quadrilateral ABCD across AC is a battery of EMF 40 volt. The internal resistance negligible. The potential difference across BD in voltage is. तो सिंपल क्वेश्चन है, ABCD वाला जो आर्म है, राइट, क्वाड्रिलेटरल, वहाँ पर हमें रेजिस्टेंसेस अलग-अलग दिए हैं। अब यहाँ पर AC मतलब कि बैटरी का जो EMF वो है 40 वोल्ट, राइट। हमें फाइंड करना है पोटेंशियल डिफरेंस BD का, सिंपल। तो पहले तो करंट फाइंड करेंगे, तो I1 current is equal to, तो करंट यहाँ पर मिलने वाला है that is 40 जो कि वोल्ट है, और हमारा जो रेजिस्टेंस है वो है 40 प्लस 60, राइट। जो रेजिस्टेंस, उसका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो मतलब I one, I one मतलब कि यहाँ से वो फ्लो हो रहा है, राइट, करंट, और दूसरा करंट जो फ्लो हो रहा है वो यहाँ से हो रहा है I to. तो I one flow होने के लिए यहाँ पर 40 और 60 दोनों ही सीरीज कनेक्शन है, इसीलिए यहाँ पर 40 प्लस 60 आया, तो यहाँ पर आंसर होगा 0.4 एम्पियर। तो ये हमारा I one है। अब आई टू के लिए same method, I two is equal to forty volt upon, अ, जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो मतलब कि 90 एंड 110 दोनों ही सीरीज कनेक्शन में, तो दोनों का ही सम कर देना है, 90 plus 110 is equal to one by five ampere. तो I one I to मिल गया। अब यहाँ पर किरचॉफ्स लॉ अप्लाई करेंगे, वी बी से स्टार्ट करेंगे, तो वी बी फिर आगे बढ़ेंगे, राइट। तो V B plus I one into forty, right, minus I two into ninety is equal to V D. तो हम लोग बी टू डी गए हैं यहाँ पर, मतलब कि यहाँ से यहाँ पर, तो यहाँ से स्टार्ट किया तो वी बी आया, फिर आगे गए, मतलब करंट हमारी डायरेक्शन से ऑपोजिट है, इसीलिए यहाँ पर मैंने पॉजिटिव लिया, बट ए टू डी पे जाने के लिए ऐसा नहीं है, करंट की डायरेक्शन और हमारी डायरेक्शन दोनों ही सेम है, इसीलिए यहाँ पर नेगेटिव आया, राइट, सिंपल। अब मुझे यहाँ पर V B minus V D find करना है, तो दोनों को सब्जेक्ट बनाए V B minus V D, right. तो V B minus V D is equal to, अब बाकी सब टर्म राइट हैंड साइड, तो राइट हैंड साइड पहले आई टू वाली टर्म में लिखूंगा क्योंकि वो पॉजिटिव हो जाएगी, तो आई टू मतलब कि one by five into ninety minus I one मतलब कि zero point four into forty, right. तो V B minus V D अगर उसकी कैलकुलेशन करें तो one by five into ninety eighteen, right. तो V B minus V D is equal to eighteen minus zero point four into forty, that will be sixteen. तो eighteen minus sixteen is equal to two. तो यहाँ पर आंसर मिलेगा 2, क्योंकि हमें पोटेंशियल डिफरेंस पूछा गया था बी और डी के बीच।
तो आंसर होगा 2 वोल्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन में the speed versus time graph for a particle is shown in the figure. The distance travelled in metre by the particle during the time interval t is equal to 0 to t is equal to 5 second will be. तो पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं कि यहाँ पर पहले तो स्पीड वर्सेस टाइम का ग्राफ दिया गया है। अब यहाँ पर डिस्टेंस हमें फाइंड करना है जो कि 0 टू 5 सेकेंड में ट्रैवल हो रहा है। तो डिस्टेंस का सीधा फॉर्मूला है distance s is equal to integration v d t. मतलब कि जब कभी भी स्पीड का हम लोग इंटीग्रेशन लेंगे with respect to time we will get distance. अब यहाँ पर इंटीग्रेशन का मतलब क्या समझना है, इंटीग्रेशन मतलब कि अगर ग्राफ के फॉर्म में हमें यहाँ पर डेटा दिया गया है तो एरिया फाइंड करना है। जब कभी भी डिफ्रैक्शन मतलब कि डिफ्रेंशिएशन होता है और ग्राफ दिया है तो स्लोप फाइंड करना है, बट अगर फॉर्मूला में इंटीग्रेशन है और ग्राफ दिया गया है तो एरिया फाइंड करना है। तो area of this graph is equal to one by two half, मतलब कि यहाँ पर एक ट्राइंगल बनेगा, अगर आप देखोगे ध्यान से तो यहाँ पर एक ट्राइंगल बनेगा। तो ये राइट एंगल ट्राइंगल है, राइट एंगल ट्राइंगल का एरिया फाइंड करना है। तो area is equal to area of this right angle triangle is equal to half into height into base. अब हाइट कितनी है तो वो है 5 और बेस कितना, सॉरी हाइट है यहाँ पर 8, ये हमारी हाइट है ना बेसिकली, यहाँ से नीचे तक वो हमारी हाइट है, राइट। तो हाँ एग्जैक्टली वो यहाँ से यहाँ पर है, ओके। तो बेसिकली हाइट है हमारी 8 और जो बेस है वो है हमारा 5। तो बेस इंटू हाइट मतलब कि 5 इंटू 8 करना है, तो टू फोर ज़ा, राइट, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी, तो हमारा यहाँ पर आंसर होगा 20। तो इस पार्टिकल ने 20 मीटर जितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है 0 टू 5 सेकेंड तक, right. So 20 is our 20 metre is our final answer.